हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो मैं चैनल, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक न्यू रेसिपी, जिसका नाम है खजूर पीठा, यह बहुत ही आसानी से बन जाता है, बहुत ही टेश्टी लगता है, यह उपर से क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही सॉप्ट है, तो चलिए बनाना सुरू करते हैं, इसे बनाने के लिए हमें कड़ाई लेंगे और उसमें डालेंगे आधा लीटर दूद, दूद में उबाला गया है, और अब हम इसमें डालेंगे दो कुटीवी इलाइची, इलाइची को डालने के बाद हमें कुछ देर तक दूद को चलाना है, और से पकाना है कुछ दिर हो चुगा आप देख सकते हैं इसके उपर थोड़ी थोड़ी मलाई आने लगी है और अब हम इसमें इलाईशी डाला था हम उससे निकाल लेंगे और फिर से एक परनारियल को अच्छे से चला लेंगे और अब हम इसमें एट करेंगे खजूर गुड़ गुड़ डालने के बाद हमें इसे गुड़ के मेल्ट होने तक लगातार चलाते रहना है आप देख सकते हैं गुड़ मेल्ट हो चुका है और दूत का कलर भी चेंज हो चुका है और अब हम इसमें एट करेंगे चावल का आटा हमें इसमें थोड़ा थोड़ा आटा डालते हुए इसका एक डू तैयार कर लेना है यहाँ फ्लेम मीरियम रखे और आप इसे लगातार चलाते हुए इसे पकाए जब तक ये डू के फोम में ना आ जाए दियान रहे आप इसे लगातार चलाते रहे वरना ये नीचे से चिपक जाएंगे ये देखिए हमारा डू लगभग रड़ी हो चुका है और अब हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में प्लेट में निकालके इसे हम 10 मिनिट के लिए ढख कर रेश्ट पर रख देंगे 10 मिनिट हो चुके है और अब हम अपने हाथों में घी लगाएंगे और आटा को अच्छे से मसल लेंगे और अब हम इसके एक लोई तोड़ेंगे और इसे अपने हाथों में गोल करते हुए इससे इस तरह का सेब देंगे आप चाहे तो इसमें अपने मन पसंद का कोई भी सेब दे सकते हैं अब सेम प्रोसेस से हम सारे पीठे को तयार कर लेंगे हमारा पीठा रेडियो हो चुका है और हमें कड़ाई लेंगे उसमें डालेंगे तेल तेल के गर्म होने के बाद उसमें डाल देंगे पीठा तेल ज़्यादा गर्म ना हो और हमें फ्रेम को मीडियम ही रखना है वना ये उपर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे ही रह जाएंगे हमें धीमी आच में इसे गोल्डिन होने तक पलट पलट करते हुए इसे तलना है हमें इसे थोड़ा थोड़ा चलाते हुए इसे पलट देना है और दूसरे तरब से इसे तल लेना है ये देखे, इसका कलर गोल्डेन हो चुका है, कितना अच्छा कलर आया है, हमारा पीठा बनके बिल्कुल रेड़ी है, अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और सेम प्रोसेस से हम बागी सारे पीठे को भी तल लेंगे इसे भी हमें दीमियाच में ही दलना है, ये देखे हमारा सारा पीठा बनके त्यार हो चुका है तो आप भी ये रेसिपी एक पर जरू ट्राइब करें, और मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और कमेरे में बताई कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, थैंक्स पूर वाज़िए